देश के बड़े न्यूस चैनलों में से एक जी समु के हिंदी न्यूस चैनल जी न्यूस से चोकाने वाले खबर सामने आई है जानकारी यह है कि जी न्यूस के एडिटर इंचीफ सीओ सुदिर चोदरी ने अपने पस से इस्तिफा दे दिया है खबर यह है कि चैनल के लोगप्रिये प्राइम टाइम शो डियाने में एक बड़ा बदलाव होने से नराज होकर सुधिर चोधरी ने इस्तिफा दिया है दरसल लंबे समय से रात नो बजे डियाने होस्ट कर रहे सुधिर चोधरी को इस सो की जिम्मेदारी से मुक्त कर दिया गया है इस हफते की सुरवास से ही इस सो को सुधिर चोधरी की जगहा जी हिंदुस्तान के एंकर रोहित रंजन होस्ट कर रहे हैं करीब दो साल से जी हिंदुस्तान में करेड़त हैं इससे पुर्व वह सुर्य समाचार और P7 चैनल में भी काम कर चुके हैं सुदिर चोधरी ने अपने स्तीफे में अंगरीजी में कहावत लिखी Great is the art of beginning but greater is the art of ending साथ ही उन्होंने डक्टर सुबस्च चंद्रा जी से आसिरवाद भी मांगा उन्होंने कहा कि अंतरमन की आवाज को सुनते हुए भारी मन से मैंने ये फैसला लिया है और जी नियूस से इस्तिफा दे रहा हूँ मुझे उम्मीद है कि मैं जो नया वेंचर सुरू करने जा रहा हूँ उसे लेकर आपको मुझे पर गर्व होगा जी मैं लगबग 15 साल के कारेकाल के दोरान मुझे यहां काफी कुछ सीखने को मिला अब हम जानेंगे सुधिर चोधरी के बारे में उनकी बायोग्राफी सुधिर चोधरी का जनम 7 जून 1974 में हर्याना के पलबल में हुआ था उन्होंने कला के छेतर में अपना इसना तक दिली विश्य विध्याले से किया इसके बाद सुधिर ने इंडियन इंस्टिटूट आफ मास कम्मुनिकेशन में अपना दाखिला करवा लिया और वहां से पत्रगार बनने के रहा पर चल पड़े सुधिर चोधरी का विभा नीती चोधरी से हुआ और उनका एक बेटा भी है सुधिर ने अपने करियर की सुरुवात 1990 के दोर में सुरू की थी वे जीन्यूस के साथ अपने और चैनल के सुरुवाती दिनों से जुड़े हुए हैं 2003 में सुधिर ने जीन्यूस छोड़ सारा गुरूप के साथ जुड़ने का सोचा उन्होंने सारा समय के लांच में बहुत एहम भुमिका निभाई वे थोड़े समय के लिए इंडिया टीवी के साथ भी जुड़े रहे पर 2012 में सुधिर की दोबारा जीन्यूस में वापसी हुई आज वे जीन्यूस के एडिटर इंचीफ और प्रैम टाइम शोड़े ने के प्रेजेंटर हैं जो की प्रैम टाइम के सबसे ज़्यादा देखे जाने वाले करेक्रमों में से एक है सुधिर को मीडिय के छेतर में उत्तम कारिय करने के लिए के प्रुस्कार भी मिले हैं उन्हें उनके उत्तम कारिय के लिए रामनाद गोइंग का एक्सिलेंस अवर्ड 2013 और 2017 में सम्मानित किया गया सुधिर चोधरी की आए वा संपत्ति के बारे में अब हम जानेंगे सुधिर की मासिक कमाई लगबग 25 लाक है इसके अलावा सुधिर के पास रियल इस्टेट की बहुत सारी प्रपर्टी है जिसमें से अधिकतर उनके गाउं में है और कुछ अन्य सहरों में भी उनकी संपत्तियां हैं सुधिर की कमाई का मुख्य स्रोत पत्रकारता और उनकी एंकरिंग ही है सुधिर एक गुणी पत्रकार और सुल्जे हुए एंकर हैं उनके बारे में ऐसा कहा जाता है कि आप सुधीर चौदरी को पसंद या नापसंद कर सकते हैं पर आप उन्हें नजर अंदाज नहीं कर सकते। понятно कि 500 क्रोण रुपे मागने के आरोप में सुदेरिचोधरी को थीन दिन पिहार जेल में बताने पड़े और आभी वे जão लार हैं दोस्तों मेरा ये वीडियो वीडियो आपको अच्छा लगा होका अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लिन्ज मरे चैनल कर सिप्सक्राइब कीजेगा कर लिच्क्रैप्शनिंक कर मां भी जुब अ वाग करें दोस्तों इजे के साथ में अपने इस वीडियो के विराम देता हूं कि दोस्तों बाबाय टेकर एविनेश देंड कर दो कर दो reason कर दोसाँ पाँ अजराघuna